कोराडी ग्राम पंचैत के तहत माजगदंबा कोराडी मंदिर आता है जहां की पार्किंग की हर साल निलामी की जाती है लेकिन इस साल कुछ अलगी धानली नजर आई है जहां पहले तो ग्राम पंचैत ने निलामी की प्रक्रिया दो अक्तुमबर को रखी थी पर बाद में पिर शुरू हुआ खेल मर्मानि वसुली का। जहाँ नियमावली में कोराडी मंदिर की पारकिंग में टू उविलर से दस रुपै और फोर उविलर से तीस रुपै वसुल के जाने का प्रवधान है। वही पारकिंग में कुछ अलग ही धानली नजर आई। जहाँ टू विलर से 20 रुपे और फोर विलर से 50 रुपे वसुले जा रहे है वही वसुली कर रहे हैं लोग करमी है या गुंडे बनमाश जैसा बरताव कर रहे है जिससे कोराडी ग्राम पंचैत निशाने पर आ रही है हम ये बात हवा में नहीं कर रहे है किस्री उजलानी उसके पास इस बात के पुकता सबूत है जहाँ एक और निलामी के परिपत्रक में आप तै किये गए पैसों से ज़्यादा भगतों से नहीं वसुल सकते वही टिकेटों पर 20 से 50 रुपयों का ज़रूर से ज़्यादा बोज दिया जा रहा है ना ही पारकिंग में काम कर रहे है लोगों का कोई यूनिफार्म है और ना ही कोई आडिट पारकिंग के इलाके में कैमेरे भी नहीं है पारकिंग फी वसुली कर रहे है लोग गुंडा गर्दी कर पैसे वसुल कर रहे है सारा काम हवा में चल रहा है भग धी अपनी जल्दे में रहते है जिससे असल में फी कितनी है और वसूल कितनी जा रही है इस बात पर उनका ध्यान नहीं होता हाला कि ये हजारों नहीं तो लागों का करप्षन है जो कोराडी ग्राम पंचायत की ओर से किया जा रहा है अगर नहीं तो कोराडी ग्राम पंचायत को भक्तों की सुविधा के लिए पार्किंग लॉट में एक बैनर लगाने की आवशकता है जिसमें असल रकम कितनी है इसकी जानकारी हो इस साल पाबंदियों की बावजोद कोराडी मंदिर में भक्तों की भारी संख्या है जिससे पार्किंग की देयक रकम भी बढ़ाना स्वाबाविक है हाला कि परिपत्रक पर कुछ और कीमत और टिकट पर कुछ और इस बात से कोराडी ग्राम पंचायत, सरपंच और सचीव सभी निशाने पर है अगर वक्त रहते इस पर स्पष्टिकरन नहीं दिया गया तो समधित लोगों पर जोरदार कारवाई होने की मांग केसी रुजाला नियूस करता है हमारे पास कैसे कोराडी पारकिंग के करमी भक्तों से गाली करोश कर रहे है इसका फुकता सबूत है तो अगर ऐसे में कलको कोई बड़ी जन्हानी हो जाती है तो इसके लिए सिर्फ कोराडी ग्राम पंचायत, सरपंच और सची भी जिम्यदार होंगे